Hello, good afternoon to all. Today I am going to start the arithmetic progression of the NTSE syllabus in mathematics. I am Suraj. I welcome you all to the NTSE classes. NTSE classes, Discovery classes के अंदर आपकी ये NTSE syllabus जो चल रहा है, इसमें से आज का हमारा अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में जानने से पहले हमें SEQUENCE AND SERIES के बारे में थोड़ा सा जानना चाहिए। तो आज SEQUENCE AND SERIES के बारे में हम लोग समझेंगे और दोनों में डिफरेंस क्या है इसको समझने की कोशिश करेंगे, और इसके बाद फिर हम लोग arithmetic progression, geometric progression, harmonic progression ये सारे पढ़ेंगे हम लोग, इनके टाइप्स के बारे में बाद में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग ये देखते हैं कि SEQUENCE AND SERIES क्या होता है। हम लोग पढ़ते हैं बचपन से भी, हम लोग जानते भी है, थोड़ा बहुत हिंट है, पर हम लोग उसको सिस्टमेटिकली नहीं जानते। पर हम लोग आज देखेंगे कि सिस्टमेटिकली SEQUENCE AND SERIES क्या होता है। सुनने में दोनों एक जैसा ही लगता है, बट थोड़ा सा डिफरेंस होता है। इस डिफरेंस को हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। तो देखते हैं आज SEQUENCE AND SERIES में पहला पार्ट हमारा आता है सीक्वेंस का। तो सीक्वेंस क्या है? It is a set of number specified in a definite order by some assigned rule और लॉ। असाइन्ड रूल और लॉ, ये हमारे पास क्या है? कुछ रूल और लॉ के हिसाब से जो सेट ऑफ नंबर, ये हमारे पास एक सेट ऑफ नंबर है। आप देख सकते हो टू सेवन ट्वेल्व, ये सेट मतलब एक तरह से डिफाइंड कलेक्शन होता है। सेट मीन्स कलेक्शन, या बोल सकते हैं हम ये हमारे कलेक्शन ऑफ नंबर्स हैं, well defined collection of numbers हैं। ये नंबर्स को अगर आप ध्यान से देखो तो ये किसी ना किसी रूल को फॉलो कर रहा है। हम इसके हेल्प से आगे के नंबर को, रूल के हेल्प से आगे के नंबर को हम प्रिडिक्ट कर पाएँगे कि आगे क्या आएगा। तो सेट ऑफ नंबर जो किसी असाइन्ड रूल यानी फिक्स्ड रूल और लॉ को फॉलो करता है, किसी फिक्स्ड रूल और लॉ को फॉलो करते हुए आगे बढ़ता है, हम लोग उसके हेल्प से आगे के नंबर को प्रिडिक्ट कर पाते हैं कि इसके आगे क्या आएगा, तो वो हमारा सीक्वेंस कहलाता है। सीक्वेंस क्या है फिर से देख लो। Sequence is the set of number means collection of number specified by the definite order by the some assigned rule. कुछ असाइन्ड रूल यानी कुछ फिक्स्ड रूल के वजह से वो नंबर का कलेक्शन बनता है और वो नंबर का कलेक्शन हमारा सीक्वेंस कहलाता है। मीन सीक्वेंस में वो नंबर है जिसमें आपका डिफिनिट रूल्स को फॉलो करके नेक्स्ट नंबर को हम प्रेडिक्ट कर पाए, एज्यूम कर पाए, मान पाए, बता पाए कि आखिर आगे क्या आ सकता है। तो ये हमारा होता है सीक्वेंस। जैसे टू सेवन ट्वेल्व, यहाँ पे आप प्लस फाइव किए, आपने यहाँ पे प्लस फाइव किया, यहाँ से यहाँ पे जाने के लिए प्लस फाइव किया, फिर यहाँ से यहाँ तक जाने में प्लस फाइव किया, फिर यहाँ से यहाँ तक जाने में प्लस फाइव किया। तो एक रूल बन गया ना कि हर अगले टर्म तक जाने के लिए हमें प्लस फाइव करना पड़ रहा है, तो हम नेक्स्ट टर्म में पहुँच जा रहे हैं। तो ये फिक्स्ड रूल हो गया कि प्लस फाइव करके हम नेक्स्ट टर्म तक पहुँच सकते हैं, ठीक है। सिमिलरली नीचे देखो वन, फिर टू, फिर फोर, फिर एट, फिर सिक्सटीन एंड सो ऑन। हमने इसका डबल कर दिया, वन का डबल किया तो टू आया, टू का डबल किया तो फोर आया, फोर का डबल किया तो एट आया, एट का डबल किया तो सिक्सटीन आया। तो आगे भी प्रिडिक्ट कर पाएँगे हम कि सिक्सटीन का डबल किए तो थर्टी टू, थर्टी टू का डबल किए तो सिक्सटी फोर एंड सो ऑन, हम लोग कर सकते हैं। तो ये हमारा SEQUENCE है, this is a SEQUENCE. अब SEQUENCE के हमारे दो टाइप्स होते हैं। SEQUENCE के हमारे पास दो टाइप्स हैं, एक तो होता है फाइनाइट SEQUENCE, एक होता है infinite SEQUENCE। SEQUENCE is of two types. पहला टाइप होता है फाइनाइट, जैसा कि नाम से ही क्लियर है हमारा, फाइनाइट मीन्स होता है फिक्स्ड, जिसका नंबर फिक्स हो, और इनफाइनाइट मतलब जिसका नंबर फिक्स ना हो। तो फाइनाइट SEQUENCE वैसे SEQUENCE को बोलेंगे जिसमें टर्म्स का लास्ट टर्म नजर आ जाए आपको, यही लास्ट है, अब इसके आगे हम नहीं बढ़ सकते। मीन्स वैसा SEQUENCE जिसमें आपका लास्ट टर्म डिफाइंड हो, लास्ट टर्म आपको दिखे, एज्यूम नहीं करना पड़े कि लास्ट में आखिर और क्या आएगा, लास्ट नंबर आपको दिख जाए। यहाँ पे 21 है लास्ट टर्म, इसीलिए हम इस SEQUENCE को फाइनाइट SEQUENCE बोलते हैं। या हम इसको ऐसे डिफाइन कर सकते हैं कि वैसे SEQUENCE जिसमें फाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स हो, finite means fixed number of terms हो, कि आप गिन के बता सको कि एग्जैक्ट इतने ही टर्म्स है इसमें, इससे ज़्यादा टर्म नहीं है। तो ये हमारा क्या कहलाता है, finite SEQUENCE। Similarly infinite SEQUENCE क्या होता है, infinite SEQUENCE not having last term, means आपको उसमें टर्म्स के जो नंबर्स हैं वो आपको क्या होंगे, फाइनाइट नजर नहीं आएँगे। मतलब आप उसमें इनफाइनाइट टर्म्स कह सकते हो, जैसे three six nine twelve dot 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 लगा दिया, लास्ट टर्म आपको नहीं दिख रहा, मीन्स आप इनफाइनाइटली इसको इंक्रीज कर सकते हो, जितना चाहे उतना टर्म्स इसमें निकाल सकते हो। तो ये कैसा हो गया, इनफाइनाइट SEQUENCE। तो फाइनाइट SEQUENCE में क्या होता है, लास्ट टर्म आपको नजर आता है, means fix number of terms होते हैं, इसमें फिक्स नंबर ऑफ टर्म्स नहीं होते हैं। ठीक है, तो ये दोनों में डिफरेंस है और ये हमारा दो टाइप होता है SEQUENCE का। आगे देखो, ये हमारा दो टाइप SEQUENCE का हमने किसके बेसिस पे करा, on the basis of number of terms. On the basis of number of terms हमने दो कैटेगरी में डिवाइड किया। अब आगे देखो, अब इसमें हमारा general, in general A N या टी एन, ए एन बोल लो चाहे आप टी एन बोल लो, ए एन बोल लो या टी एन बोल लो, ए एन या टी एन, ये दोनों का मतलब होता है एनथ टर्म ऑफ SEQUENCE। किसी भी SEQUENCE का एनवे नंबर को टर्म को अगर आप रिप्रेजेंट करना चाहते हो तो वो ए एन या टी एन से रिप्रेजेंट होगा। ये हमारा जनरल, जनरली हम लोग यही यूज करते हैं। जैसे अगर हमने लिख दिया मान लो ए सिक्स, मतलब उस SEQUENCE का छठा टर्म है, सिक्स्थ टर्म। अगर हमने बोल दिया टी नाइन, इसका मतलब हो गया नाइन्थ टर्म। या तो ए एन काम में लेते हैं या तो टी एन काम में लेते हैं। ये हमारे एनथ टर्म को SEQUENCE का रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, आगे देखते हैं। इसके बाद हमारा आता है सीरीज। सीक्वेंस पढ़ लिया, अब सीरीज देखो। सीरीज क्या होता है कि an expression consisting of the terms of sequence, वैसा एक्सप्रेशन जिसमें सीक्वेंस के टर्म्स आते हों, मींस किसी रूल को फॉलो करते हुए उसमें टर्म्स आपको नजर आए। लेकिन आगे और भी एक बात कह रहा है, अल्टरनेटिंगली विद सिंबल प्लस, मतलब उनके बीच में प्लस का साइन आना चाहिए। उनके बीच में कैसा आना चाहिए? प्लस का साइन आना चाहिए। Is called series, called series मतलब कोई भी रूल को फॉलो करने वाला नंबर, मींस हम लोग सीक्वेंस बोल सकते हैं सिंपल लैंग्वेज में, कि वैसा सीक्वेंस जो <coughs> प्लस के द्वारा रिप्रेजेंट किया जा रहा है। यहाँ देखो एडिशन है, प्लस प्लस प्लस, तो ये हमारा दो चार छः आठ, दो चार आठ सोलह बत्तीस, ये एक हमारा क्या है, this one is sequence, but sequence के बीच में हमारा प्लस का साइन आ गया, इसके लिए ये क्या बन गया, that's why it is a series, that's why it is a series. अगर हमारा सीक्वेंस के बीच में, सीक्वेंस के टर्म्स के बीच में अगर हमारे प्लस के साइन आने लग जाएँ तो वही सीक्वेंस हमारा कन्वर्ट हो जाता है सीरीज में। यही मेन डिफरेंस है। सीक्वेंस और सीरीज होता है एक ही चीज़ है, पर वो हमारा क्या होता है, सीरीज प्लस साइन से अलग होता है, सारे टर्म्स एडिशन से हमारे अलग होते हैं, और सीक्वेंस में हमारे सारे टर्म्स कॉमा के द्वारा अलग करके बताते हैं, कॉमा से अलग करके बताते हैं, ठीक है। तो ये हमारा सीक्वेंस जब एडिशन से रिप्रेजेंट हो रहा है तो सीरीज बन गया, और यही अगर कॉमा से हम लोग अलग करके बताते, कॉमा लगा के, तो वो हमारा सीक्वेंस बन जाता। तो होप है कि आप सभी को सीक्वेंस एंड सीरीज के बारे में पता चल गया। अब रूल के अकॉर्डिंग हम लोग सीक्वेंस को अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड करेंगे, और हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इसको देखेंगे कि सीक्वेंस और सीरीज के आगे का टाइप्स क्या होता है, और उसके बेसिस पे हम लोग क्वेश्चंस करेंगे और टॉपिक को भी क्लियर करेंगे। Thanks, have a nice day, be connected with us.